हेलो एंड वेलकम एवरीवन तो आज इंडिया New Zealand से 21 रन से पहला t20 Ranchi में हार गया। बहुत ही अनएक्सपेक्टेड था और जिस तरह से New Zealand ने एक सौ छिहत्तर रन बनाए थे, लग रहा था कि इंडिया जीत जाएगा। ये भी था कि थोड़ा सा स्पिन हो रहा है पिच में तो मुश्किल हल्का बहुत हो सकता है, लेकिन ये एक्सपेक्ट नहीं था कि इतना सारा स्पिन मिलने लगेगा। क्योंकि ज़्यादातर इंडिया में होता है कि नाइट में थोड़ा सा ड्यू फैक्टर करता है और क्योंकि New Zealand पहले ही से रेडी थे, वो पहले ही ओवर से टॉवल अपना रखे हुए थे पीछे में कि ड्यू अगर आता है तो फिर मैनेज करने का कोशिश किया जाएगा, लेकिन ड्यू आया नहीं और सेकंड इनिंग में और भी स्पिन होने लगा था। सेंटर सैंटनर का एक गेंद देखे जिसमें shubman Gill आउट हुए, वो दस डिग्री घूम गया था। ज़्यादातर स्पिनर का तीन से चार या पाँच डिग्री घूमता है तो बहुत ज़्यादा घूम गया, उस उस पर डिविएट करता है उतना तो फिर बैट्समैन चकमा खा जाता है, लेकिन सैंटनर का दस डिग्री तक घूम रहा था गेंद तो। इससे देखा जा रहा था कितना मुश्किल हो रहा था सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना और इंडिया इक्कीस रन से हार गया। थोड़ा सा बॉलिंग डिसअपॉइंटेड था। बॉलिंग में बहुत कुछ सीखना पड़ेगा शिवम मावी, अर्शदीप, ये सबको, क्योंकि आपको हर टाइम पे फास्टिंग फास्ट बॉलर वाला पिच नहीं मिलेगा। आपको अगर आपके ढंग का पिच नहीं मिला है तो आपको रन को भी कंटेन करना पड़ेगा। आपको रन ज़्यादा खर्च नहीं करना। स्पिनर का पिच था। इंडियन स्पिनर ने दस ओवर में सिर्फ अंठावन रन दिए और वही देखा जाए फास्ट बॉलर के तो दस ओवर में एक सौ अठारह रन दे दिए। अगर वहां पे अगर कंटेन कर देता है फास्ट बॉलर तो New Zealand 140 से 150 ज्यादा से ज्यादा जाता है। तो ये देखना पड़ेगा कि आपको अगर विकेट नहीं मिल रहा तो आप रन भी नहीं खर्च करें, आपको सही लाइन लेंथ और कंटेन करना है रन को। ये बहुत बड़े बड़े टीम का यही निशानी होता है कि उनके बॉलर अगर विकेट नहीं ले पाते हैं तो ज़्यादा रन भी नहीं खर्च करता और इसी तरह से वर्ल्ड चैंपियन बना जाता है। तो ये थोड़ा सा देखना होगा इंडियन टीम को, इसमें कमी हो रहा है, खास करके t20 फॉर्मेट में थोड़ा सा दिक्कत हो जा रहा है लास्ट के डेथ ओवर में, क्योंकि बहुत सारे रन आज अर्शदीप भी लास्ट ओवर में ही सत्ताईस रन, तो वहां पर से टर्न मोमेंटम भी चेंज हो गया, प्लस एक टर्निंग पॉइंट भी मैच का हो गया, क्योंकि जहां पे लग रहा था कि हाँ New Zealand 160 तक जाएगा, वो सीधे एक सौ छिहत्तर तक पहुंच गया। तो वहां पर इंडिया को देखना होगा कि किस तरह से रन को कंटेन किया जाए और थोड़ा सा लाइन लेंथ पे देखना होगा अर्शदीप को। अर्शदीप श्रीलंका के रूप देखे तो कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा कर रहे थे, नो बॉल फेंक रहे थे, यहाँ भी सत्ताईस रन दे दिए। थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल पे थोड़ा सा और कंसिस्टेंसी चाहिए लाइन और लेंथ में। और New Zealand अच्छी खेली, लेकिन सेकेंड इनिंग में मेन फैक्टर स्पिन कर गया और स्पिन ज़्यादा ही करने लगा। ज़्यादातर होता है कि फर्स्ट इनिंग में स्पिन करता है, सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि ड्यू फैक्टर ये सब भी होता है और शाम में उतना स्पिन नहीं करता है। लेकिन यहाँ पे उल्टा हुआ और स्पिन और बढ़ गया था और स्पिन और होने लगा था, जिससे मुश्किल हुआ इंडिया को।
और देखा जाए तो इंडिया स्टार्ट थोड़ा सा ये हो गया, सेकी हो गया, क्योंकि अगर आप पावर प्ले में ही तीन से चार विकेट गिरा देते हैं तो आप 160 170 का भी टारगेट आपको आसान नहीं लगेगा चेंज करना। क्योंकि आप तीन से चार विकेट अगर पावर प्ले में श्रीलंका के विरुद्ध भी देखा जाए तो उस उस टाइम भी अटैक करना, लेकिन ओवर अटैक दिक्कत हो जा रहा है। ओवर अटैक नहीं किया जाता है, सेंसिबली अटैक किया जाता है। तो देखना पड़ेगा इंडिया को कि किस तरह से वापस आया जाए। और पिच ज़्यादातर होता है कि batting friendly specially T twenty format में बनाया जाता है। लेकिन आज ranchi में स्पिन भी हुआ और हम, मेरा अगर पहले का एनालिसिस वीडियो देखेगा तो हम आपको बताया था कि स्पिन कर, स्पिनर को थोड़ा सा ग्रिप मिलेगा, लेकिन इतना ग्रिप मिलेगा खास करके t20 फॉर्मेट में ये किसी को एक्सपेक्टेड नहीं था। तो देखिए कि अब दूसरा one one day t20 जो होने वाला है लखनऊ में, उसमें हो सके तो बैटिंग फ्रेंडली रहेगा। लेकिन अब ranchi में जिस तरह से बॉलिंग हुआ इंडिया का, थोड़ा सा उस पर ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि आज रन कम थे, क्योंकि 170-75 पे New Zealand कंटेन कर गई वो इसलिए क्योंकि स्पिनर रन, रन नहीं दिए, लेकिन फास्ट बॉलर बहुत ही रन दे रहे हैं। दस ओवर में 118 रन बहुत होता है, तो ये देखना पड़ेगा इंडिया को। और दो, 2017 के बाद से पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडिया 200 रन से कम का चेज नहीं कर पाया है इंडिया में ही। पिछले बार भी New Zealand था 2017 में, जिसमें एक सौ छियानवे रन चेज करना था और नहीं हो पाया था, और इस बार भी वही हुआ। एलन और Devon Conway बहुत अच्छा स्टार्टिंग दे दिया New Zealand को। वहां पर जो स्टार्ट मिल गया वहां से फिर श्योर लग रहा था कि New Zealand 150, 160, 160 तो जाएगा ही जाएगा। और फिर लास्ट ओवर में जो daryl mitchell ने इनिंग खेली है, उनका 50 ओवर जो टर्निंग पॉइंट था, 140, 150 लग रहा था New Zealand के लिए, और वहां से फिर 170 ले गए। वो लास्ट ओवर मैटर कर गया इंडिया के लिए, और वहां से पूरा मोमेंटम भी New Zealand की तरफ चला गया था। और फिर जब इंडिया आने लगा तो Suryakumar yadav और hardikpandya के अलावा कोई वैसा नहीं कर पाया। लास्ट में Washington Sundar लोन वॉरियर थे, और उन अगर एक से दो बल्लेबाज और रहता तो फिर रिजल्ट था ये भी कि इंडिया भी जीत सकता था। लेकिन खैर मैच था और New Zealand अच्छा खेला। New Zealand का टैक्टिक काम कर गया। mitchellsantner बहुत जल्दी जान गए थे कि इस पिच में स्पिन है, और बहुत जल्दी ही अपने तीनों सोधी, सैंटनर और ब्रेसवेल बहुत ही स्टार्टिंग से ही आ गया। और यही सही था कि स्पिनर पिच पे जितना जल्दी हो सके स्पिनर को लाया जाए, और वही किए भी, और उसी का नतीजा है कि New Zealand इक्कीस रन से जीत गया। तो मैच के बाद का एनालिसिस ये था। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.